जैसे आप जानते हो ना, रेड लाइट पे आप गाड़ी बंद करते हो और बैटरी पे गाड़ी चली जाती है और गर्मियों में ए सी चल रहा होता है तो तुरंत पाँच सात सेकंड के बाद दोबारा स्टार्ट हो जाती है, जिससे माइलेज इंप्रूव नहीं हो पाती। तो आप इसको इकोनॉमी पे करोगे ना तो उसके बाद गाड़ी अपने आप स्टार्ट नहीं होगी, कम से कम साठ पैंसठ सेकंड के आसपास गाड़ी आपकी ए सी पे बंद रहा करेगी आराम। हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल पे आपका एक बार फिर से। आज मैं एक और नई फ्रेश वीडियो के साथ आया हूँ। आज की जो वीडियो होने वाली है ना, स्पीडोमीटर की हिडन सेटिंग्स के बारे में होने वाली है। भाई ये स्पीडोमीटर जितना देखने में सिंपल लग रहा है, बीच की एम I D देखने में जितनी सिंपल लग रही है, इसमें उतनी ही हिडन सेटिंग्स आपको देखने को मिलेगी। आज मैं आपको बारी बारी बता दूंगा कैसे आप उन सेटिंग्स को चेंज कर सकते हो, ठीक है। सबसे पहले आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि भाई आप लोग वीडियो देखते हो बट सब्सक्राइब करके नहीं जाते हो, तो दो सेकंड का टाइम लगता है, कोई पैसा नहीं लगता है, तो जल्दी से जाके सब्सक्राइब बटन दबा लो नीचे, ठीक है। ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप देख पाओ ताकि। अब शुरू करते हैं जल्दी से। अब एक बहुत बेसिक सा पॉइंट सबसे पहले बताता हूँ। देखो यहाँ पे ना एक वो देख रहा होगा आपको ब्राइटनेस के लिए, और कह रहा है राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट घुमाओ ब्राइटनेस कम ज्यादा करने के लिए। बट देखो मैं राइट लेफ्ट घुमाऊंगा कुछ नहीं होगा, ये देखो कुछ नहीं हुआ, कोई ब्राइटनेस बढ़ नहीं रही घट नहीं रही। अब इसका रीजन बताता हूँ क्यों नहीं बढ़ रही। इसकी ब्राइटनेस कम ज्यादा करने के लिए पहले आपको अपना हेडलाइट स्विच ऑन करना पड़ेगा। जब आपकी हेडलाइट ऑन हो जाएगी तो आप इसको लेफ्ट राइट घुमाओगे तो ब्राइटनेस कम ज्यादा होने लगेगी, ठीक है। आप नॉर्मली करोगे तो उसमें नहीं, इसमें भी होगी वो साथ साथ, ठीक है। अगर कम करोगे तो इंफोटेनमेंट में भी कम होती जाएगी, बढ़ाओगे तो इंफोटेनमेंट में बढ़ेगी। तो इस हिसाब से आप इसकी ब्राइटनेस सेट कर सकते हो। उसके बाद अब मैं आ जाता हूँ मेन मेन्यू में, जहाँ पे बहुत सारी सेटिंग्स इसके अंदर होती है। तो उसमें जाने के लिए आपको इस क्लॉक वाले फॉर्मेट में आ जाना है और ये जो स्टिक है इसको प्रेस करके रखना पाँच छह सेकंड के लिए कंटिन्यू। मैंने देखो प्रेस करके रखी हुई है और ये मेन्यू खुल गया अपना। सबसे पहले आपका आएगा डिस्टेंस यूनिट का, जैसे हमारा किलोमीटर के हिसाब से होता है इंडिया में ज्यादा, बट आप चाहो तो इसे कितने माइल्स आपकी गाड़ी चल चुकी है वो भी सेट कर सकते हो, बट इंडिया में ज्यादा काम का नहीं है। फ्यूल इकोनॉमी में कई ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कितने किलोमीटर पर लीटर की माइलेज मिल रही है, या सौ कितने लीटर तेल कंज्यूम कर रही है सौ किलोमीटर चलने में, वो भी बता देती है। एम पी जी है यू के का होता है, यहाँ पे यूज नहीं होता, तो यहाँ पे तो इस दो तरह से आप यूज कर सकते हो, ठीक है। अब उसके बाद जाते हैं लैंग्वेज पे। आप इसकी लैंग्वेज भी चेंज कर सकते हो। देखो कितनी सारी अच्छी अच्छी लैंग्वेज आपको यहाँ देखने को मिल रही है। अब आप कहोगे आप आ, आगे पीछे ऊपर नीचे कैसे कर रहे हो? देखो नीचे जाना है तो राइट घुमाओ, ऊपर जाना है तो लेफ्ट घुमाओ, सेलेक्ट करना है तो जैसे नीचे जाके फ्यूल रिसेट पे जाके मैंने सेलेक्ट किया तो इसे पुश करो, सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें फ्यूल रीसेट का ऑप्शन आता है आफ्टर रिफ्यूल। जैसे ही आप रिफ्यूल भरोगे तो आपकी रेंज और आपकी माइलेज रीसेट हो जाएगी। या जब आप ट्रिप ए रीसेट करोगे तो रीसेट करना है तो उस पर कर सकते हो, या आप चाहते हो कि मैनुअली ही मैं जब माइलेज रीसेट करूँ तभी हो तो आप ये कर सकते हो। तो मैं आफ्टर रिफ्यूल कर देता हूँ। अब जैसे ही मेरी गाड़ी का रिफ्यूल होगा ना, माइलेज और इसका जो रेंज है वो दोनों अपने आप रीसेट हो जाएगा।
इसके बाद जाते हैं टेम्परेचर में। अब टेम्परेचर में आपको मिलेंगे दो ऑप्शन, फ़ारेनहाइट में भी देख सकते हो, सेल्सियस में भी। इसमें टेम्परेचर दिखाता है ऊपर कोने में, तो उसको ये चेंज कर सकते हो, ठीक है। इस अब इसके बाद डोर लॉक। डोर लॉक में क्या है, डोर अनलॉक की सेटिंग्स चेंज कर सकते हो। जब आप गाड़ी की स्मार्ट की से डोर अनलॉक करो तो एक बार में सारे डोर अनलॉक हो जाएं या सिर्फ ड्राइवर डोर हो, तो ये भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद door auto lock. Auto lock क्या होता है, जैसे ही आपकी गाड़ी थोड़ी स्पीड वगैरह पकड़ती है तो अपने आप मैनुअली लॉक करना चाहते हो या स्पीड के साथ सिंक करके लॉक हो जाए, तो मैंने स्पीड सिंक्रो कर रखी है। जैसी बीस की स्पीड से ऊपर गाड़ी जाएगी दरवाजे लॉक हो जाएंगे आपके। ऑटो अनलॉक भी आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। जैसे ही आप सिंक्रो ऑफ कर दोगे तो ये अपने आप नहीं खुलेगा, बट मैंने इग्निशन ऑफ सिस्टम के साथ कर रखा है। जैसे ही आप इसका कहीं से ट्रिप खत्म करोगे और पुश स्टार्ट स्टॉप ऑफ करोगे तो अपने आप गाड़ी लॉक खोल देगी। इसके बाद अलार्म भी है, अलार्म आप ऑन ऑफ कर सकते हो, अलार्म का भी ऑप्शन इसमें दिया गया है। इसके बाद देखते हैं डोर लॉक के बाद क्या ऑप्शन है हमारे पास। इसके बाद है लाइट्स। अब इसमें जो लेन चेंज है ये भी आप कर सकते हो। जैसे अभी जो है इसमें ऑन किया हुआ है मैंने, ये लेन की लेन चेंज क्या है, हल्का सा आप इसको ऐसे करोगे तो देखो तीन बार इंडिकेटर दे रहा है ना, हल्का सा चेंज करने में इसको लेन चेंज कहते हैं। बाकी एम्बिएंट लाइट का भी आप यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो। एम्बिएंट लाइट का ब्राइटनेस आप एडजस्ट कर सकते हो यहाँ से लेवल के हिसाब से, तो वो ऑप्शन भी आपको दिया गया है, ठीक है। अब इसके बाद मैं ऊपर वापस चल लेता हूँ। लाइट के बाद हमें ऑप्शन दिया guide me light. Guide me light क्या होता है, एक तरह से फॉलो मी हेडलैम्प्स की तरह आप यूज कर सकते हो। जैसे कार तक के पास आपको जाना है तो आप इंटरवल सेलेक्ट कर सकते हो कि कितने सेकंड तक आपको लाइट चाहिए, इतने सेकंड तक जो भी चूज करोगे उतने सेकंड तक गाड़ी आपको लाइट दिखाती रहेगी। और ये जब भी दिखाएगी जब आपका ये ऑटो पे होगा, अगर ऑटो पे नहीं होगा तो ये काम नहीं करेगा। और टू होम भी आप कर सकते हो, कितने सेकंड के लिए चाहिए तो वो भी आपको गाड़ी दिखा देगी, ठीक है। अब इसके बाद चलते हैं एंटी थेफ्ट में। ये जो है अपना शॉक सेंसर वगैरह है, पी और एफ, इसको ऑन कर सकते हो। शॉक सेंसर को पहले आप जैसे ऑन कर ले, मैंने ऑन किया हुआ है। उसके बाद आपको जाना है शॉक सेंसर पी में। अब पी में लेवल चूज कर सकते हो। पी वाला क्या होता है, जैसे कोई भी हल्का सा भी हाथ मारेगा तो हल्की सी आवाज करके बंद हो जाएगी, तो उसका आवाज और लेवल वगैरह सेट कर सकते हो आप, ठीक है। और अब मैं बताता हूँ शॉक सेंसर जो एफ है, एफ का मतलब है फुल, पी का मतलब है पार्शियल। शॉक सेंसर फुल, अब इसको फुली आप किसी पे भी मैंने बंद किया हुआ क्योंकि एक बार बोलने लगती है तो बहुत ज्यादा देर तक बोलती रहती है। आप चाहो तो इसे कई कई अलग अलग लेवल्स पे सेट कर सकते हो। अब इसके बाद इग्निशन ए सी, ये बहुत जरूरी है भाई। अब इस पे स्टैंडर्ड किया हुआ है, मैं इसको इकोनॉमी कर देता हूँ। अभी बताता हूँ ये है क्या। जैसे आप जानते हो ना, रेड लाइट पे आप गाड़ी बंद करते हो और बैटरी पे गाड़ी चली जाती है, और गर्मियों में ए सी चल रहा होता है तो तुरंत पाँच सात सेकंड के बाद दोबारा स्टार्ट हो जाती है, जिससे माइलेज इंप्रूव नहीं हो पाती। तो आप इसको इकोनॉमी पे करोगे ना तो उसके बाद गाड़ी अपने आप स्टार्ट नहीं होगी, कम से कम साठ पैंसठ सेकंड के आसपास गाड़ी आपकी ए सी पे बंद रहा करेगी आराम से, तो उससे आपकी गाड़ी बार बार रिस्टार्टिंग प्रॉब्लम नहीं आएगी, तो वो इससे सही हो जाएगी। अब डिस्प्ले आइटम्स के अंदर काफ़ी चीज़ है। आप इसके अंदर जो गाड़ी का वो दिखता है ना ग्राफिक, उसका कार का कलर भी चेंज कर सकते हो, ब्लू, ग्रे, और यहाँ पे ऑरेंज टाइप का दिख रहा है थोड़ा एम्बर, और यहाँ पे ब्लू। तो ये तीन चार कलर ऑप्शन है। अब इसके बाद कैलेंडर डिस्प्ले भी आप ऑन ऑफ कर सकते हो, कैलेंडर फॉर्मेट कौन सा चाहिए आपको वो भी कर सकते हो। Fuel economy history, time cycle के हिसाब से डिस्प्ले हो या ड्राइव साइकिल के हिसाब से, वो भी आप चूज कर सकते हो। मोशन हिस्ट्री भी आप देख सकते हो, ऑन ऑफ कर सकते हो इसमें। आइडलिंग डिस्प्ले भी देख सकते हो इसमें, ठीक है। आइडलिंग ज़्यादा होगी तो ये डिस्प्ले दिखाएगी। आइडलिंग वार्म, खड़ी खड़ी बहुत देर आइडलिंग हो चुकी है और गाड़ी गर्म हो चुकी है तो भी ये वार्निंग देगा। इसके बाद है रीजनरेशन डिस्प्ले, जो यहाँ ऊपर कोने में आती है ना, जब आप रीजनरेशन करते हो तो वो भी ऑन ऑफ कर सकते हो आप। पार्किंग सेंसर की भी डिस्प्ले यहाँ पे दिखाता है, जब भी रिवर्स लेते हो तो वो भी ऑन ऑफ कर सकते हो। और इंटरसेक्शन भी ऑन ऑफ कर सकते हो, इसका भी ऑप्शन दिया गया है। तो इतने सारे डिस्प्ले आइटम के अंदर ऑप्शन दिए गए। अब एनिमेशन की बताता हूँ मैं क्या है। अब एनिमेशन में वार्निंग आप इन्हें ऑन ऑफ कर सकते हो। अब इसमें क्या क्या आएगा, जैसे वार्निंग तो ये फिर भी देगी, बट वार्निंग थोड़ी एनिमेशन के साथ चाहिए तो आप इसको सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि आप सीट बेल्ट नहीं लगाते हो तो दो एक एनिमेशन होती है ना, वो उसके अंदर सीट बेल्ट लगाता हुआ ऐसे ऐसे दिखाता है, तो वो नहीं दिखाएगा, फिर जस्ट बेसिकली आपको वो देता रहेगा, एनिमेशन की बजाय सिर्फ डायरेक्ट वार्निंग देता रहेगा। अब डिफॉल्ट जाना चाहोगे, आपने जो सेटिंग करी है वो आप दोबारा से बाय डिफॉल्ट पे चेंज करना चाहो तो कर सकते हो। तो इस तरह के इतने सारे तो इसमें हिडन सेटिंग्स थी। बाकी जल्दी से भी दिखा देता हूँ यहाँ क्या क्या ऑप्शन है। जैसे आपको मिलेगा घड़ी मिल जाएगी यहाँ पे, यहाँ पे आपको मोशन मिल जाएगा, यहाँ पे आपको टॉर्क पावर का एक स्पीडोमीटर टाइप का देखने को मिल जाएगा। स्पीडोमीटर कह रहा हूँ, ये कि कितनी पावर आप यूज कर रहे हो, कितना स्पीड वो टॉर्क यूज कर रहे हो, वो दिख जाएगा। अभी एक एक्सेलरेटर और उसका है स्टैटिक्स दिखाता है। जैसे मैंने भी एक्सेलरेटर प्रेस किया तो ये ऐसे दिखाएगा, ब्रेक प्रेस करूंगा तो ब्रेक का वो दिखाएगा कितनी हार्ड कितना सॉफ्ट मैंने पुश किया। तो इस हिसाब से ये भी यूज कर सकते हो। ये अपना वही हाइब्रिड वाला सिस्टम है, ये भी आप सब जगह यूज कर सकते हो, देख सकते हो कि आपकी गाड़ी कब चार्ज हो रही है कब नहीं। और किसी को कुछ भी नहीं देखना तो एक प्लेन वाला भी कंपनी ने दिया हुआ है। जैसे थ्री हेरा फेरी मूवी में नहीं कहता है तीन नल लगवाऊंगा, एक में ठंडा पानी आएगा एक में गर्म पानी, और जिसको नहीं नहाना होगा वो तीसरे के नीचे बैठेगा क्योंकि उसमें पानी नहीं आएगा। तो ऐसा इसमें इन्होंने ये दे रखा है कि जिसको कुछ नहीं देखना वो ये देखेगा, ठीक है। तो इसके बाद अपना बेसिकली माइलेज वगैरह दिखाती है, और ये थोड़ा ड्राइव साइकिल्स वगैरह पिछली पुरानी जो first cycle second cycle third cycle में क्या माइलेज थी वो दिखा देती है। और ये अपना पिछले पाँच मिनट और दस मिनट में क्या माइलेज थी और टोटल ड्राइविंग टाइम कितना हो चुका है ये दिखा देती है। तो इतना ही कुछ है, बस ये आपको ये दिखा दी कि आइडल स्टार्ट स्टॉप में कितना फ्यूल बचाया। देखो मैंने ऑलमोस्ट तीन लीटर बचा लिया, और ये अभी डेढ़ महीने पहले रीसेट हो गया था सारा, क्योंकि बैटरी का तार हटाते रीसेट हो जाता, तो उसके बाद बाद तीन लीटर बचाया मैंने, ठीक है। तो ये इतने सारे कुछ फीचर है। अब मैं आपको एक दो और चीज बता देता हूँ। जैसे ये माइलेज वाला है, आपको अगर अपनी रेंज को इंस्टेंटली रीसेट करना है ना, तो दोनों इन बटन्स को एक साथ दबा के रखोगे तो आपकी रेंज है जो दोबारा से रीसेट हो जाएगी। तो ये कुछ फीचर्स है इसमें, मेन मेन सारे फीचर्स मैंने आपको बता दिए क्या कुछ ये ऑफर कर रहा है। बाकी जो वार्निंग लाइट्स होती हैं वो तो नॉर्मल गाड़ियों में सब में होती है। तो ये वीडियो थी कुछ, आशा करता हूँ आपको सारी बेसिक इन्फॉर्मेशन इसके बारे में मिल गई होगी। कोई डाउट है तो नीचे कमेंट कर दो। बाकी आज का ये छोटा सा वीडियो था, आशा करता हूँ पसंद आया होगा। वीडियो लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना। फिर से मिलेंगे जल्दी एक नई वीडियो में, जब तक के लिए स्टे ट्यून्ड, बाय बाय।